2019 में रिलीस हुई इन 5 फिल्मों को होना चाहिए था ब्लॉकबास्टर नमबर 1 हो गई टोटल फ्लॉप नमस्कार दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं उन 2019 में रिलीस हुई 5 ऐसे फिल्मों के बारे में जिन से बॉक्स आफिस को काफी उमीदे थी पर ये फिल्में बॉक्स आफिस पर बुरी तरह से फ्लॉप साबित हुई नमबर पांच सोन चिडिया तुशान सिंग राजपूत की इस साल दो फिल्म में रिलीस हुई थी पर उनकी फिलम सोन चिडिया बॉक्स आफिस पर पूरी तरह से फ्लॉप साबित हुई और ये फिलम अपना बजट भी नहीं इस फील्म को दशकों ने नकार दिया और ये फिल्म इस साल के सबसे बड़ी फ्लॉप फिल्मों की लिस्ट में शामिल हो गई करन दिए वॉल ओलि ने चौरिश को और फिल्म्स मिला जुला रिस्पोंस मिला और 30 प्रोट में बनी इस फिल्म ने इस पंदरा क्रोड रुपे की कमाई की और फ्लॉप साबित हुई नमबर दो स्टुडेंट अफ दा इयर टू टाइगर श्रॉप्स तारा सुतारी और नन्या पांडे स्टारर ये फिल्म टूडेंट अफ दा इयर का स्विकल थी और ये फिल्म दर्षकों की उम्मीदों पर खरी नहीं उतर पाई और ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर सिर्फ अपना बजट ही वसूल कर पाई और इस फिल्म को दर्षकों से भी बहुत अच्छा रिस्पॉंस नहीं मिला और ये भी फिल्म बॉक्स ओफिस पर सूपर हिट साबित नहीं हो पाई इस साल रिलीज हुई ये फिल्म इस साल की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक थी और इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर ब्लॉक बास्टर शुरुआत की थी पर इस फिलम को स्मिक्षों के द्वारा खराब रेटिंग और दश्कों को ये फिलम बिलकुल भी पसंद नहीं आई और ये फिलम बॉक्स आफिस पर टोटल फ्लॉप साबित हो गई पर ये फिलम हिंदी में हिट साबित हुई पर ये फिलम दूसरी भाशाओं में भूरी तरह से फ्लॉप साबित और ये फिलम और इंडिया में फ्लॉप साबित हो गई है